दोस्तों ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज के लिए बनाया जा रहा है, किट पैच का गलत प्रयोग ना करें। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel Tiger Tech Gaming में। तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप बहुत ही मस्त होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा तीन पत्ती में जुआ जीतने का बहुत ही खतरनाक टोटका। जो भाई लोग तीन पत्ती में बार बार लॉस हो जा रहे हैं, तीन पत्ती में बार बार हार जा रहे हैं और तीन पत्ती का ट्रिक नहीं कर पा रहे हैं, तो ये वीडियो स्पेशल उन भाई लोगों के लिए है। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा अगर जो तीन पत्ती में आप बार बार लॉस हो जा रहे हैं, तीन पत्ती में हार जाना है, आपको ट्रिक करने नहीं आ रहा है, तो आज के इस वीडियो में ट्रिक भी बताऊंगा और साथ ही साथ अगर जो आप ट्रिक नहीं कर पाते हैं तो आपको मैं बताऊंगा कि टोटके द्वारा, मंत्र द्वारा सिद्ध किया हुआ आप कैसे तीन पत्ती में जीत सकते हैं। और दोस्तों ये 100% वर्किंग ट्रिक है। इसके साथ साथ दोस्तों मैं बताऊंगा कि अगर जो आप तीन पत्ती खेल रहे हैं उसके अलावा Ander bahar trick है, कट पत्ता ट्रिक है, मांग पत्ता ट्रिक है, जुआ में कोई भी जुआ, ताश, लॉटरी, धन संपत्ति, व्यापार में अगर जो आप लोग इसका प्रयोग कर लेते हैं दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत ही बेहतरीन नॉलेज देने वाला हूँ। जो भाई लोग नहीं जानते हैं, नहीं समझ पा रहे हैं मेरे इस वीडियो को, तो आज की इस वीडियो को अच्छे से देखेंगे तो I hope कि आप बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, उससे पहले मैं बता दूं, जो भाई लोग मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल कर दीजिएगा। उससे क्या होगा गाइस, जो भी अच्छे अच्छे ट्रिक मैं बताऊंगा वो सबसे पहले आपके पास चला जाएगा। तो चलिए मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा, अगर जो आप तीन पत्ती खेलते हैं, जैसे 2 लोगों के साथ, 3 लोगों के साथ, 4, 5, 6 लोगों के साथ या 10 लोगों के साथ, तो किस तरह इस तंत्र मंत्र की विद्या से आप उसे हासिल कर सकते हैं और किस तरह जीत सकते हैं। ठीक है, जो भाई लोग नहीं समझ पा रहे हैं दोस्तों, मेरे चैनल पे इसके अलावा भी बहुत सारा वीडियो जाके देखेंगे, I hope आप बहुत ही अच्छे समझ में आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से आपको दिखाता हूँ। और दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा। तो दोस्तों इसमें मैंने जोकर की पत्तियां निकाल दी है ऑलरेडी, ठीक है। और ये ताश की न्यू गड्डी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। और ये कोई मार्क वाला पत्ता नहीं है, कोई कार्ड नहीं है दोस्तों, नॉर्मल कोई भी पत्ती आपको लेना है मार्केट से, कहीं से भी ले सकते हैं, ठीक है। और इसको मैं साइड कर दे रहा हूँ। आप लोग अभी ध्यान से देखिएगा किस तरह मैं आपको ट्रिक करके भी दिखाऊंगा और जादू, ठीक है। तो सबसे पहले आप ध्यान से देखिएगा, जो भी पत्ती आएगी वो सबसे बड़ी पत्ती आएगी। आप भी ये टोटका कर सकते हैं और 100 में 100% जुआ खेल के जीत सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस तरह सफल कर दीजिए, फर्री मार दीजिए, ठीक है दोस्तों। और आप लोग से मैं बता दूं दोस्तों, इसके अलावा मेरा एक और चैनल है जो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, जो सेम कंटेंट है, सेम कैटेगरी है, उसमें भी Ander bahar trick है, कट पत्ता ट्रिक है। तो जाइए उसको भी फॉलो करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, देखिए बहुत ही अच्छा अच्छा वीडियो है दोस्तों, ठीक है। तो तीन पत्ती में हम क्या करते हैं, अच्छे सफल करके रख देते हैं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा।
तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं ताश की गड्डी को रख दिया हूँ, ठीक है। आप चाहेंगे तो 2 बार 4 बार और सफल कर देंगे, फर्री मार देंगे दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अच्छे से अभी आप देखिएगा इस मैजिक को, इस ट्रिक को आप लोग देखते ही आश्चर्य में पड़ जाएंगे मेरे प्यारे दोस्तों कि ये किस तरह हुआ है और किस तरह आप कर सकते हैं और किस तरह तीन पत्ती में अंदर बाहर में कोई भी जुआ आप जीत सकते हैं, ठीक है। तो ये आप भी कर सकते हैं, एकदम बहुत ही ज़बरदस्त करिश्मा करना है दोस्तों, ठीक है, आप भी कर सकते हैं। तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फटाफट प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अच्छे से आप सफल कर दीजिए, फर्री मार दीजिए, जो भी कुछ करना है आप करके रख दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इस ताश की गड्डी को अच्छे सफल किया, फर्री मारा, सब कुछ करके मैं रख दिया। अब दोस्तों क्या होता है कि जब हम लोग तीन पत्ती खेलते हैं तो 3 बंदे, 4 बंदे, 5 बंदे, 6 लोगों के साथ खेलते हैं तो किस तरह जीत सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं वही ट्रिक बताना हूँ। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैं 5 लोगों के बीच तीन पत्ती का पत्ता डिवाइड करूँगा और आपको 100 में 100% विन करके जीत के दिखाऊंगा। तो ध्यान से बने रहिएगा इस वीडियो पे, और चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किए हैं और चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं बंदा ऐसे टच कर लेगा, फिर ऐसे करके यहाँ पे 5 लोगों के बीच डिवाइड कर देता है, ठीक है। जैसे दोस्तों ध्यान से देखिएगा, ये बाकी पत्तियों को मैं यहाँ रख दे रहा हूँ और यहाँ पे ध्यान से देखिए, 1 2 3 4 5। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ मैंने 5 लोगों के बीच पत्ता डिवाइड कर दिया है, ठीक है। दोस्तों बहुत ही बिल्कुल एकदम ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे 5वें नंबर पे जो पत्ती है मेरी है और देख लीजिएगा ये मेरी पत्ती है, 5वें नंबर पे सबसे बड़ी पत्ती आएगी और मैं ही जीतूंगा। मैं आप लोग को 100 में 100% पहले ही बता दे रहा हूँ। अच्छे से पत्ती को सफल किया और फरी मारा उसके बावजूद भी। तो ये टोटका और ये ट्रिक्स आप भी कर सकते हैं और मालामाल हो जाएंगे। तो ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक, तभी आप सीख या समझ पाएंगे। छोड़ के जाएंगे दोस्तों तो कुछ भी सीख या समझ नहीं पाएंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं पत्ती को पूरा कर दे रहा हूँ, फिर आपको दिखा रहा हूँ एक एक साइड से। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने 5 लोगों के बीच पत्तियाँ बांट दी है। अब ध्यान से आप लोग को देखना है किसकी कौन पत्ती है, किसकी बड़ी पत्ती है, कौन पैसा चल सकता है, कौन पैसा लगा सकता है, किसको गड्डी पे पैक होना है। तो बहुत सारे ऐसे तीन पत्ती में जुआ खेलने वाले बंदे आते हैं जिनको ये भी नहीं पता है कि कौन सी पत्ती पे हमें कितना पैसा लगाना है और कौन सी पत्ती पे नहीं पैसा लगाना है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं ट्रिक तो बताऊंगा ही, साथ में साथ आपको बताऊंगा कि आप किस पत्ते पे कितना पैसा लगा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे 5वें नंबर पे पत्ती मेरी है, सबसे बड़ी पत्ती है। दोस्तों आप लोग अपनी आंखों से ध्यान से देखिएगा, कोई चीटिंग नहीं, कोई गलत तरीके से नहीं, प्योर कंटेंट है और एक मैजिक ट्रिक है जो आप भी कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान से देखिएगा। चलिए मैं यहाँ से एक एक बंदे को देख रहा हूँ। वाह, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इक्का बेस है, ठीक है।
इक्का सबसे बड़ी पत्ती है और कोई पत्ती लगी नहीं है, तो यहाँ पे इक्का बेस है। चलिए मैं दूसरे बंदे की पत्ती देख रहा हूँ। और दोस्तों इस हालत में आपको क्या करना है ध्यान से देखिएगा। अगर जो आपके पास ऐसी पत्ती आ रही है तो आपको एक भी पैसा नहीं चलना, आपको चुपचाप इस पत्ती को गड्डी पे पैक कर देना है, क्योंकि दोस्तों आप पैसा चलेंगे तो लॉस हो जाएंगे, हार जाएंगे। तो आपको ऐसे उठा के इस गड्डी पे पैक हो जाना, पैसा नहीं चलना है, ठीक है। दूसरे बंदे की पत्ती देख ले रहा हूँ। तो दोस्तों इस बंदे की भी पत्ती कुछ नहीं लगी है, ये भी बंदा हार गया है, ठीक है। तो अगर जो भाई लोग आपके पास ऐसी पत्ती आ रही है तो आपको भी एक रुपया एक पैसा यहाँ पे चलना नहीं है, आपको भी सीधे पत्ती उठा के गड्डी पे पैक हो जाना है, नहीं तो आप पैसा लगाएंगे तो हार जाएंगे, ठीक है। चलिए मैं तीसरे बंदे की देख ले रहा हूँ। वाह, 6 7 8। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये रन कहते हैं इसे, ठीक है। रन लगा है, वो भी कौन सा, कच्ची रन, क्योंकि ये दोनों दोस्तों एक कलर का है और ये तीसरा अलग कलर है, तो इसलिए ये रन तो है लेकिन कच्ची रन है। तो आपको अगर जो ऐसी पत्ती लग रही है तो आपको 10 20 50 100 यानी एक हाथ, दो हाथ, तीन हाथ, चार हाथ आपको चलना है, ठीक है, क्योंकि आपका जीतने का ज़्यादा चांस रहता है। अगर जो आपके पास ऐसी पत्ती लगी है तो आपको तिरेल वाला बंदा या फिर इससे बड़ी कोई रन है आपको हरा सकता है, और इससे छोटी कोई रन है या जूट है या हाई कार्ड है तो आपको नहीं हरा पाएगा। तो आपको 2-4 हाथ चलना चाहिए, ठीक है, गड्डी पे नहीं बैठना, आपको 2-4 हाथ चलना है। चलिए मैं चौथे बंदे की पत्ती देख ले रहा हूँ। तो दोस्तों ये भी पत्ती बढ़िया लगा है, यहाँ पे देख सकते हैं 9 10 गुलाम, ठीक है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, बहुत सारे बंदे को पत्ती की जानकारी नहीं होती है, तो 9 10 और ये गुल्लू है तो यानी 9 10 11 बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। आपका इससे भी बड़ा रन लगा है, ठीक है, ये भी कच्ची रन है क्योंकि क्रम वाइज तो है लेकिन एक कलर का नहीं है, तो इससे बड़ा ये रन होता है, ठीक है दोस्तों, 9 10 गुलाम, ठीक है। तो ये आपका 9 10 गुलाम कहते हैं और 9 10 इसे 11 भी कहते हैं। तो आपको दोस्तों पत्ती यहाँ पे शो कर देना है और जो भी आपको पैसा लगाना है चाल पे चाल मारना है, 2 हाथ 4 हाथ 10 हाथ तक चलना है दोस्तों, क्योंकि इससे बड़ी जो पत्ती रहेगी वही जीतेगी, नहीं तो आपका 100 में 100% विन होगा। तो चलिए मैं चौथे नंबर पे यानी अपनी पाँचवें नंबर पे अपनी पत्ती देख रहा हूँ और आप लोग को भी दिखा रहा हूँ, तो ध्यान से देखिएगा। वाह सुपर दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि बादशाह का तिरेल लगा है, ठीक है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि दोस्तों मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम आए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अच्छे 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 प्योर प्योर कंटेंट और अच्छे अच्छे ट्रिक नॉलेज आपको मेरे इस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने ताश की गड्डी को अच्छे से फरी मारा, सफल किया, सब कुछ करके आपको दिखाया और मैंने कहा कि पाँचवें नंबर की पत्ती सबसे बड़ी आएगी और सबसे बड़ी पत्ती मेरी ही आई और मैं जो भी बंदे पैसा लगा रहेंगे मैं भी लगाऊँगा और मैं जीत जाऊँगा। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आशा उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक जो भी मैंने नॉलेज दिए हैं, जो भी ट्रिक बताया, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा।
नहीं समझ में आया तो प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि तंत्र मंत्र भी कैसे आप कर सकते हैं, और आप लोग ध्यान से रखिए, ध्यान दीजिएगा। इस तरह का पत्ती आए, फिर 6 7 8 यानी 8 तक रन रहे या फिर 9 10 गुलाम तक रन रहे तो आपको 2-4 हाथ चलना है। आपको कोई हराएगा तो इससे बड़ी पत्ती हरा सकती, नहीं तो कोई भी पत्ती नहीं हरा सकती। तो चलिए अब मैं बताऊंगा कि आप टोटके द्वारा कैसे कर सकते हैं, मंत्र द्वारा कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैं जीत गया हूँ, ठीक है। तो चलिए अब फाइनली आपको ट्रिक मैं बता रहा हूँ टोटके द्वारा। तो प्लीज़ वीडियो को स्किप नहीं करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा मेरे प्यारे दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल वाला घंटा ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं अब बताऊंगा कि टोटके द्वारा आप कैसे इसको सिद्ध कर सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, आपको करना क्या है, आपको ऐसे एक धागा लेना है, ठीक है। लाल कलर का रक्षा सूत्र मिल जाए तो और ही बेस्ट है और ही बढ़िया है दोस्तों, ठीक है। मेरे पास अभी है नहीं तो मैं फ़िलहाल ये समझाने के लिए आपको दिखा रहा हूँ। आपको लाल कलर का रक्षा सूत्र मिल जाए तो बहुत ही बेटर, बहुत ही सुंदर है। और ये दोस्तों गंगा जल, ठीक है, और एक लाल रंग। और दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको एक लेना है भोजपत्र, जो पंसारी की या मंदिर की जो दुकानें होती हैं पूजा पत्रिका पे, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। ध्यान से समझना और ध्यान से सुनना दोस्तों इस बात को, क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही महाशक्तिशाली टोटका है, ठीक है। अगर जो आप लोग इस एक बार कर लेते हैं तो आपको तीन पत्ती ही नहीं दोस्तों, जुआ में जो भी कोई जुआ खेलेंगे, यहाँ तक व्यापार भी या बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें भी आपको प्रॉफिट या लाभ होगा। तो ध्यान से देखिएगा। आपको सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, भोजपत्र लेना है, ठीक है। और यहाँ पे लाल रंग है और गंगा जल के पानी को मिश्र करके आपको दोस्तों यहाँ पे मोर पंख से, यहाँ ध्यान से देखिएगा, मोर पंख लेना है, ठीक है। आप उसको क्या करना है, कैसे करना है, तो मैं सब कुछ बता रहा हूँ इस वीडियो में, ध्यान से देखिएगा। तो आपको यहाँ पे बनाना है दोस्तों स्वास्तिक का चिन्ह, ठीक है। यहाँ पे आपको स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है दोस्तों। मेरा वीडियो बहुत लंबा नहीं है, लेकिन जानकारी आपको बहुत ही अच्छे से मिलेगी, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, पूरा देख के ही जाइएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे भी आपको स्वास्तिक, चारों तरफ आपको स्वास्तिक का चिन्ह बना लेना है दोस्तों, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, ये स्वास्तिक का चिन्ह होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जो भी नाम है यहाँ पे बीच में आपको ओम बनाना है और एक यहाँ ओम बनाना है, ठीक है। और दोस्तों जो भी बंदे का नाम हो, जिन भाई को अपने नाम से बनाना है वो भाई अपना नाम यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे भी आपको स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, ठीक है। फिर यहाँ पे भी आपको स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, और यहाँ पे आपको लिखना है कुछ अंक लिखना है, जैसे यहाँ पे आपको लिखना है 30 और यहाँ पे आपको लिखना है 70 और यहाँ पे आपको लिखना है 50 और यहाँ पे आपको लिखना है 40। ठीक है, ऐसे आपको लिखना है दोस्तों। लिखने के बाद आपको क्या करना है आप ध्यान से समझिएगा। बहुत ही चमत्कारी टोटका और यंत्र ये बनाया जा रहा है दोस्तों। और आप फिर आपको ऐसे ऐसे कर देना है, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, मिला देना है। मिला देने के बाद मेरे दोस्तों आपको लिखना है ओम क्रीम क्रूम नमः। यहाँ पे दोस्तों मंत्र का उच्चारण आपको मैं बता दे रहा हूँ, ओम क्रीम क्रूम नमः। फिर मेरे प्यारे दोस्तों आपका जो नाम है वो नाम यहाँ पे आपको लिख देना, आपका जो भी नाम है, ठीक है, वो नाम लिख दीजिए। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, आपका ये मंत्र और टोटका बन के तैयार हो गया दोस्तों। यहाँ पे आप लिख सकते हैं तीन पत्ती का जुआ जीतने का बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक। ठीक है, तो ये सब करने के बाद दोस्तों आप करना कैसे है, मोर पंख लेना है, लाल रंग का सिंदूर लेना है और आपको भोजपत्र लेना है और ये धागे की आपको रक्षा सूत्र लेना है। लिखने के बाद दोस्तों इसको आप फोल्ड करके सब कुछ अच्छे से फोल्ड करके आप चौपत के ऐसे फोल्ड करके आप कुछ भी लिख सकते हैं। ठीक है, फोल्ड करने के बाद धागे से आपको ऐसे दोस्तों ध्यान से देखिएगा, मैं बता दे रहा हूँ, ऐसे फोल्ड करिए। फोल्ड करने के बाद दोस्तों आपको ऐसे लपेट देना है। लपेटने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसको पीपल की छांव में या फिर जहाँ पे आप पूजा पाठ करते हैं उस मंदिर में लेके जाना है और आपको 108 बार पढ़ना है। क्या, ओम क्रीम क्रूम नमः। फिर आपका जो नाम है ओम क्रीम क्रूम नमः, और बीच में यहाँ पे दोस्तों आपका नाम लिखना चाहिए। ठीक है, आप अपना नाम लिख दीजिएगा और बीच ऊपर जुआ तीन पत्ती अंदर बाहर जो भी है ये कह सकते हैं। ठीक है, तो ओम क्रीम क्रूम नमः आपका नाम आपको 108 बार करना है और धागे को 108 बार भी लपेटना, रक्षा सूत्र हो चाहे लाल धागा हो। तो दोस्तों ये 100 में 100% वर्किंग करेगा। उसके बाद आपको 11 से 12 बजे के बीच में करना, वो भी रविवार का दिन हो या मंगलवार का दिन हो। तो दोस्तों ये 100 में 100% टोटका 100% वर्किंग बताया जाता है और वर्किंग सिद्ध हुआ है। तो चलिए दोस्तों आज का हमारा वीडियो मैं बस यहीं तक। मैं उम्मीद और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा हो, पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। और इसके अलावा आप लोग को कुछ भी नहीं समझ में आ रहा तो मेरे प्यारा सा कमेंट करके पूछ सकते हैं और मेरे चैनल पर इसके अलावा भी और तीन पत्ती का ट्रिक है, जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा हो, पसंद आया। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।